hello friends, आज इस video में हम ये वाले latkan का design banaenge. तो चलिए video को शुरू करते हैं। मैंने कपड़ा ले लिया और इसको फोर फोल्ड कर लिया है और सेम ऐसे ही मैंने पेस्टिंग को भी फोर फोल्ड कर लिया है। अब इसके कॉर्नर से तीन बाय तीन का निशान लगाएँगे, तीन ही लंबाई रखेंगे और तीन इंच ही चौड़ाई रखेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे, जिस तरीके से मैं बना रही हूं इस तरीके से। और एक्स्ट्रा को हम कट कर देंगे। अब जो हमारे पास ये स्क्वायर बचा है तो इसको हम कपड़े के ऊपर कॉर्नर साइड से रखेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी हम कट कर देंगे। अब इन्हें हम खोल लेंगे। तो देखिए एक साइड हमारी डबल फोल्ड है तो यहाँ से हम कट कर लेंगे तो हमें दो कपड़े मिल गए हैं। सेम ऐसे ही पेस्टिंग भी कट की है तो दो पेस्टिंग मिल गई है। तो एक कपड़े पे एक पेस्टिंग को रख लेंगे और इसके एक सेंटर में निशान लगा लेंगे। अब मेरे पास ये kurti का मेन फैब्रिक है, लाइनिंग वाला ऑर्गेन्जा फैब्रिक, तो इस पे गोटा था तो मैं इसको इसके अंदर लगाऊंगी। तो इस तरीके से कपड़े को मैंने ऊपर रखा है और एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने कट कर लिया है। अब इसे चारों तरफ सिलाई लगा के हम इसे फिक्स कर लेंगे ताकि latkan बनाने में फिनिशिंग आए। ये सिलाई हमारी लग गई है और अब जो हमारा थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी हम कट कर देंगे। सेम इस तरीके से। आपको video अच्छी लग रही है चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा। अब एक साइड ले लेंगे जो लंबे वाली साइड है और उसको थोड़ा सा फोल्ड करेंगे, ज्यादा फोल्ड नहीं करना है, हल्का सा फोल्ड करना है और उस कॉर्नर पर एक सिलाई लगा देंगे। अब लेस लेंगे, इस लेस को यहां से लगाएंगे और जहां सेंटर में हमने निशान लगाया था वहां तक लगाएंगे और इसको बाकी को फोल्ड कर देंगे। आपके पास ज्यादा लेस है तो ये वाली तीन साइड्स में आप लेस लगा सकते हैं। और अब इस तरीके से हम इसको फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करके इन दो साइड्स में हम सिलाई लगा देंगे। अब सिलाई लगाने के बाद इसके अंदर हम छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे। आपको ध्यान रखना है कि सिलाई अच्छे से फिक्स होनी चाहिए, तो चाहे तो आप दो बार सिलाई इस पे लगा सकते हैं। और अब इसे हम इस तरीके से पलट लेंगे। अब देखिए जो मेरे पलटने के बाद जो नीचे आपको हल्की हल्की झालर दिखाई दे रही है, तो अगर आप तीनों साइड में ये, अ, सिलाई लगाते हैं तो ये जो झालर है थोड़ी सी हैवी दिखाई देगी, जैसे मेरी दिख रही है इससे भी हैवी दिखाई देगी। अब देखिए इसका जो कॉर्नर था उसको अच्छे से हमने कैंची की मदद से निकाल लिया है। अब हम इसकी dori लेंगे, इसके अंदर कॉर्नर पे यहाँ रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। आप चाहें तो इसके अंदर कॉटन भी डाल सकते हैं, रुई, या फिर आप छोटे-छोटे, अ, कतरन भी इसके अंदर डाल सकते हैं। मैंने दोनों में चीजों में से कुछ भी नहीं डाला, इसको प्लेन ही बनाया है। अगर थोड़ा बहुत कोई धागा आपको एक्स्ट्रा दिख रहा है तो आप उसे कट करके latkan को शेप दे सकते हैं। latkan हमारी रेडी है। video अच्छी लगी चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा। बाय।